हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका magnet brains hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class seventh to twelfth. तो हम अब आपके लिए लेकर आ गए हैं UP Board के लिए एक्सक्लूसिव क्लासेस। जी हां, अब हम कवर करने जा रहे हैं हमारे UP Board उत्तर प्रदेश बोर्ड के अकॉर्डिंगली हमारी नाइन्थ क्लास की Physics सब्जेक्ट को। अब इसमें हमें नाइन्थ क्लास में कौन-कौन से टॉपिक्स, कौन-कौन से चैप्टर्स डिस्कस करने हैं थ्रू आउट ऑफ द ईयर, उसको हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। एंड हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इन चैप्टर्स के माध्यम से कौन-कौन से फॉर्मेट्स की तैयारी आपकी हो जाती है। मतलब हम इन सभी चैप्टर्स के अंतर्गत क्या-क्या पैटर्न देखने वाले हैं और किस तरीके से तैयार करने वाले हैं। तो चलिए भाई शुरू करते हैं हम इस सेशन को, देखते हैं कि हमें इस बार चैप्टर्स कौन से पढ़ने हैं और उन चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या चीजें आएंगी। तो हमारी जो साइंस की बुक होती है, हमारी जो विज्ञान की बुक होती है, उसके अकॉर्डिंगली उसके अंदर तीन पोर्शन गिवन होता है। एक हमारा Physics है, एक हमारा केमिस्ट्री है और एक हमारी बायोलॉजी है। मतलब एक भौतिक शास्त्र, एक रसायन शास्त्र और एक हमारी जीव विज्ञान। जहां पर भौतिक शास्त्र जनरली आपके बुक में chapter number eight to chapter number twelve तक गिवन है, जिसमें चैप्टर्स कुछ इस प्रकार से हैं। सबसे पहले मतलब चैप्टर नंबर जो एट आएगा वो हमारे Physics के अकॉर्डिंगली सबसे फर्स्ट पार्ट होगा, गति, मोशन की बात करेंगे। सेकेंडरी हम चैप्टर नंबर नाइन की बात कर रहे होंगे, जहां पे हम फोर्सेस तथा लॉज ऑफ मोशन की बात करेंगे, है ना, बल तथा गति के नियम की बात करेंगे। एंड चैप्टर नंबर टेन में हम बात करेंगे गुरुत्वाकर्षण की, गुरुत्वीय आकर्षण की। एंड इसी प्रकार चैप्टर नंबर इलेवन में बात कर रहे होंगे हम कार्य तथा ऊर्जा सामर्थ्य की, ठीक है। इसके साथ ही साथ हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व में डिस्कस करेंगे ध्वनि, साउंड को डिस्कस कर रहे होंगे, ठीक है। तो throughout of these chapters हम क्या डिस्कस करेंगे भाई, तो हम करेंगे इन चैप्टर्स के अंतर्गत सबसे फर्स्ट तो हमारी कॉन्सेप्ट्स। सबसे पहला ही स्टेप होगा हमारी कॉन्सेप्ट्स का। सबसे पहले हम देख रहे होंगे हमारे कॉन्सेप्ट्स को। एंड सेकेंडरी हम कॉन्सेप्ट्स के साथ साथ में इसमें कवर करेंगे हम इससे जुड़ी हुई हमारी सभी प्रकार की एमसीक्यूज क्वेश्चंस को, जितने भी एमसीक्यूज क्वेश्चन हो सकेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की भी बात कर रहा हूं। साथ ही साथ मैं बात करना चाह रहा हूं कि भाई इसमें जितनी भी हमारी चीजें कवर होती हैं, मतलब फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, सही जोड़ी हो गया, सही गलत हो गया, एक शब्द में उत्तर देने को, उन सबको कवर करेंगे। हम वन शॉट रिवीजन के माध्यम से इस पूरे चैप्टर को रिवाइज भी करेंगे। इसके साथ ही साथ हम इसमें इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनकी भी बात कर रहा हूं। एंड न्यूमेरिकल्स के डिस्कशन हम अलग से कर रहे होंगे, डेरिवेशंस के डिस्कशन हम अलग से कर रहे होंगे। मतलब कुल मिला जुला करके ये एक कंप्लीट पैकेज होने वाला है। अगर ये सेशन आप कंटिन्यूअसली कवर कर गए तो भाई आपको अतिरिक्त कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है।
तो चलिए देखते हैं हम सबसे फर्स्ट चैप्टर नंबर एट जो कि हमारा गति है, इसमें क्या चीजें देखनी है। तो हमें देखना है यहां पर गति की परिभाषा एवं गति का प्रकार। ठीक है, मतलब गति होती क्या है। तो जैसे अगर ये दो जो घास जो आ रही है अगर ये नहीं आती तो आपको क्या फील होता है? मैंने इसको अगर ढक दिया तो आपको क्या फील हो रहा है, ये चल रहा है कि वहीं पर रुका हुआ है? तो आप इसके हेड पोजीशन को देखिए, इस पोजीशन को, तो आपको लग रहा है ना ये तो रुका ही हुआ है, यहीं के ही है। लेकिन ये जो ग्रास वाली पोजीशन है ये क्या हो रही है, आगे पीछे जा रही है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चल रहा है। मतलब समझ में आता है कि किसी वस्तु का किसी दूसरी वस्तु के सापेक्ष स्थान परिवर्तन को ही कहते हैं हम गति। अब इसकी प्रकार की बारी होगी, मतलब गति किस किस तरीके की हो सकती है भाई। तो यहां पर डिस्कशन जो है वो किस इस प्रकार होगा कि हमारी जो गति होगी वो यूनिफॉर्म हो सकती है, नॉन यूनिफॉर्म हो सकती है, ठीक है, एक समान हो सकती है गति, असमान हो सकती है गति, वृत्तीय गति हो सकती है, सरल रेखा में गति हो सकती है, ठीक है। और साथ ही साथ अब हम इसमें डिस्कस करेंगे इस गति से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को, जैसे दूरी और विस्थापन। अब भैया कोई चलेगा, स्थान में परिवर्तन होगा, अल्टीमेटली उसने दूरी तय किया होगा, तो दूरी क्या होता है इसको डिस्कस करेंगे। एंड जब इसी दूरी को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, एक सिंगल डायरेक्शन में हम देखते हैं, तो इसी दूरी को हम कहना शुरू कर देते हैं विस्थापन। तो मतलब यहां पर हम क्या देख लेंगे, दूरी और विस्थापन को। अच्छा भाई, तो यहां पर फिर बारी आती है कि ये दूरी और विस्थापन कंपेयर किसके साथ में होंगे। तो इनको कंपेयर करने वाला है हमारे पास टाइम, समय। और जैसे इन दोनों को समय से कंपेयर करते हैं तो ये दूरी को समय से कंपेयर करने पर चाल कह लेते हैं, विस्थापन को समय से कंपेयर करने को वेग कह लेते हैं। अच्छा भाई, फिर मैंने कहा इस वेग को भी अगर समय से कंपेयर कर दिया तो उसको त्वरण कह लेते हैं, एक्सेलरेशन। यह बहुत कॉमन नाम है, आपने त्वरण नहीं एक्सेलरेशन ज्यादा सुना होगा। जैसे आप गाड़ियों में सुनते हैं ना भाई, एक्सेलरेट करो और तेज करो और तेज करो, मतलब और एक्सेलरेट करो। और उसका जस्ट अपोजिट होता है रिटार्डेशन, भाई गाड़ी को क्या करो, स्लो कर दो। ठीक, अगली बात करेंगे, जब ये दोनों के डिस्कशन हो रही है और दोनों ही दिख रहे हैं कि ये टाइम के रिस्पेक्ट में चल रहे हैं, तो भाई इसका सिर्फ गणितीय निरूपण से काम नहीं चलेगा, मुझे इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी चाहिए। क्लास नाइन्थ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, जहां पर टेक्निकली पूरी तरीके से बात करना प्रारंभ कर देते हैं, पूरा टेक्निकल मतलब अब हम न्यूमेरिक टर्म्स में बात करना शुरू करते हैं, जनरल आंसर्स को अब हम अवॉइड करते हैं। तो भाई ये तो गणितीय व्याख्या हो गया, इन गणितीय व्याख्या का ये है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जहां पे समय दूरी ग्राफ की बात कर रहे होंगे, वेग समय ग्राफ की बात कर रहे होंगे, क्योंकि मैथमेटिकल चीजें जो होती है वो स्टेप वाइज होती हैं, ग्राफिकल जो होता है वो लगातार होता है, कंटिन्यूअस होता है।
तो इसकी कंटिन्यूटी को पता करने के लिए भाई हम आ जाएंगे किसमें, ग्राफ में। अच्छा, तो क्या इतना ही है इस चैप्टर में? तो भाई नहीं, और भी है इस चैप्टर में। इस चैप्टर का मेन रिप्रेजेंटेशन ही है इसके साथ में, गति के समीकरण के साथ में। ये जो डायग्राम दिख रहा है, इस डायग्राम के अकॉर्डिंगली हमें एक बात समझ में आती है कि भाई यहां पर देखिए ना, नीचे यहां पे समय दिख रहा है, यहां पर जो दिख रहा है ये वेग दिख रहा है, और यहां पर एक ये लाइन ड्रॉ की गई है। तो ये लाइन बता रही है कि ये जो जर्नी है ये टी सेकेंड तक लगातार चलती रही, लगातार चलती रही। अगर मैं इसी जगह पे कुछ इस तरीके का ग्राफ बनाता हूं, सी मैंने यहां पर गायब कर दिया, यहां पे कोई रिजल्ट नहीं, ये लाल वाली जो लाइन दिख रही थी इसको यहां पे कट मार दिया। ये कट्स लगाने का क्या फायदा हुआ? तो मैं कह सकूंगा यहां से यहां तक, मतलब इस टाइम से इस टाइम तक कोई गति नहीं हुई, इस बीच में कुछ भी गति नहीं हुआ। तो भाई जब गति नहीं हुआ तो ये यहां कैसे पहुंच गया? इन सभी चीजों के आंसर्स हम देखेंगे इस चैप्टर के अंदर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से। एंड हम बात कर रहे होंगे गति के समीकरण की, वो भी हम इसी, ये जो दिख रहा है ग्राफ, इसी से बात करेंगे, जहां पे तीन समीकरण होता है हमारे गति का। पहला तो होता है v equals to u plus A T, दूसरा हमारा s equals to U T plus half of A T square, and third one is v square minus u square is equals to two A S. ये तीनों समीकरण को हम इसी ग्राफ से प्रूफ कर रहे होंगे। इस ग्राफ से हम इन तीनों समीकरण को प्रूफ करेंगे, इन तीनों समीकरण को हम इस्तेमाल करेंगे, जहां पर हम डिस्कस करेंगे भाई u क्या है, v क्या है, a क्या है, t क्या है, इन सभी चीजों के बारे में, ठीक है। क्योंकि इसके दो प्रूफ्स है, एक ग्राफिकल और एक मैथमेटिकल, एक गणितीय रूप से प्रूफ और एक ग्राफीय रूप से प्रूफ, इन दोनों की हम चर्चा करेंगे। और at the last of this chapter is एक समान वृत्तीय गति। एक समान वृत्तीय गति का मतलब क्या भाई, अगर कोई भी सपोज मान लेता हूं मैं गोलाकार पथ ही, इसमें वो एक समान रूप से, मतलब एक समान चाल से चले जा रहा चले जा रहा चले जा रहा है, तो मतलब एक केंद्र के परितः ये घूमे जा रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में भी चर्चा करेंगे कि भाई यहां पर विस्थापन क्या होगा, यहां पर वेग कितना होगा, इसका चाल क्या होगा, इसमें त्वरण क्या होगा, ठीक है। ये सब कुछ हमें हमारे गति चैप्टर के अंतर्गत देखना है। तो भाई और आगे बढ़ता हूं मैं, अब डिस्कस करता हूं मैं चैप्टर नंबर नाइन को। नाइन्थ चैप्टर में क्या डिस्कस करना है भाई, तो इसमें कहना है हमें बल तथा गति के समीकरण की, ठीक है, सॉरी गति के नियम की। इक्वेशन ऑफ मोशन पीछे आ चुका है, ये गति के नियम है, वो था गति के समीकरण। तो भाई forces and laws of motion में क्या डिस्कशन होगा, तो सी फोर्स क्या होता है, बल क्या होता है। तो बल हम कहते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को हमने एक एक्सटर्नल कॉज से, एक बाह्य कारक के द्वारा उसकी लंबाई बढ़ा दूं, ठीक है, उसकी दिशा बदल दूं, या उसमें गति दे दूं, या उसकी गति को बदल दूं, मतलब उसके स्टेट में चेंज ला दूं, मतलब रुका है तो चलने लग जाए, ठीक है, अगर वो लंबा दिख रहा है तो उसको और खींच करके लंबा कर दूं या उसको गोल कर दूं, ठीक, मतलब उसका शेप चेंज कर दूं। या मान लीजिए एक बॉल आ रही है, मैंने बैट अड़ाया और उस बॉल को दूसरी दिशा में भेजना शुरू कर दिया, मतलब उसकी दिशा बदल दूं। तो ये सब करने वाला जो बाह्य कारक है ना, यही हमारा बल है। अब जैसे एक ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर बल लग रहा है, तो ये क्या करेगा, ये इधर की तरफ खिसकना शुरू हो जाएगा या आगे की तरफ चलना शुरू होगा। जब ये चलता है तो इसके बेस में फ्रिक्शन आ जाता है, घर्षण आ जाता है, जो कि हमें रोकता है इसको आगे जाने से। इन सब चीजों की चर्चा इसके अंतर्गत करेंगे। सीरियल ऑर्डर में अगर देखें तो सबसे पहले ही हम बात करेंगे बल की परिभाषा और इसके प्रकार। तो बल की परिभाषा तो यही होगी कि भाई ये एक बाह्य कारक है जो किसी भी ऑब्जेक्ट की साइज चेंज कर सकता है, मतलब उसका शेप चेंज कर सकता है, उसका डायरेक्शन चेंज कर सकता है, उसकी दिशा बदल सकता है तथा उसकी गति परिवर्तित कर सकता है, रुके को चला सकता है, चले को रोक सकता है। होता दो तरीके का ये, एक होता है हमारा बैलेंस्ड और एक है हमारा अनबैलेंस्ड। देखिए बहुत सारी कैटेगराइजेशन है, एक बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड की कैटेगरी होगी, इसी प्रकार से कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट की कैटेगरी होगी, बट हमें यहां जो पढ़ना है वो पढ़ना है बैलेंस और अनबैलेंस्ड, मतलब संतुलित बल। हमें क्या देखना है, संतुलित बल और असंतुलित बल को। अच्छा, संतुलित बल और असंतुलित बल की जब हम बात करेंगे तो यहां पर हमें समझ में आता है कि संतुलन में हो जो, ठीक है। जैसे नॉर्मली हम क्या कहते हैं, अगर मान लीजिए बारिश के दिन में कई बार होता है ना, हम फिसल जाते हैं, गिर जाते हैं, तो हम क्या कहते हैं भाई, अरे वो बैलेंस बिगड़ गया इसलिए गिर गया। तो भाई यही तो है, संतुलन बिगड़ गया इसलिए गिर गया, मतलब असंतुलित हो गए इसलिए गिर गए। मतलब कोई चेंज कब देखने को मिलता है किसी चीज में, जब वो असंतुलित हो, संतुलित में नहीं। इन सभी चीजों की हम इस चैप्टर के अंदर चर्चा करेंगे और हम बात करेंगे बल के नियम की, और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ अभी के लिए नहीं, आगे जीवन भर ये पूछा जाता रहेगा। न्यूटन के बल के नियम हमेशा ही आपके साथ रहने वाली है, हर जगह इसकी यूटिलिटी है। जैसे पहला नियम जो है वो हमारा जड़त्व पे आधारित है, जो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है वो जड़त्व के ऊपर आधारित है, इनर्शिया के ऊपर बेस्ड है, कि मतलब कोई वस्तु अपने अंदर होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है। हम भी तो करते हैं ना, हम बैठे हैं, कोई पढ़ने बोलता है तो हम क्या कहते हैं, अरे नहीं अभी नहीं पढ़ रहा है। अच्छा हम अभी मान लीजिए खेल रहे हैं, कोई कहे नहीं नहीं अब आ जाओ अब हो गया, तो नहीं नहीं अभी थोड़ी देर और रुक जाइए। ये जनरल हमारी टेंडेंसी है। इसी तरीके से कोई एक ऑब्जेक्ट है, मैं उसके ऊपर फोर्स लगाता हूं तो एकदम से चलने नहीं लगेगा। पहले क्या करता हूं, पहले हमको रोकता है, बोले भैया मैं नहीं जा रहा है, लेकिन मैं बहुत ज्यादा असंतुलित बल लगा दूंगा तो चल लेगा।
मतलब ये जड़त्व के अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे। द्वितीय नियम के डिस्कस करेंगे जहां पे हम संवेग की बात कर रहे होंगे, और संवेग जो होता है ये होता है हमारा मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट। ये गुणनफल होता है किसी द्रव्यमान का, और उसमें अगर बल लगाते हैं तो उसकी एक वेलोसिटी मिल जाएगी, एक वेग मिल जाएगी, तो उसके द्रव्यमान और वेग का गुणनफल होता है, इसी को हम कहते हैं मोमेंटम पी। और इसी के ऊपर बेस्ड है हमारा द्वितीय नियम, दूसरा नियम। मतलब दूसरा नियम यह कहता है कि मैंने कहा ना कि आप अगर असंतुलित बल लगाएंगे तो चलने लगेगा, कितना दूर जाएगा भाई, मेरा पैर फिसला, मैं असंतुलित हो गया, गिर रहा हूं, कितना दूर फिसल सकता हूं, कौन बताएगा? तो यह बताएगा कि भैया आपका द्रव्यमान कितना है तो आपकी वेलोसिटी कितनी होगी, ठीक है। अच्छा, इसी के ऊपर बेस्ड द्वितीय नियम है। इसका मतलब क्या है, जिस दिशा में बल लगता है उसी दिशा में विस्थापन देखने को मिल जाती है भाई, ठीक है। जिस दिशा में बल लगाते हैं उसी दिशा में हमको विस्थापन देखने को, या फिर ऐसा कहूं संवेग की दिशा में हमको वहां पे जो फोर्स है वो दिख जाती है। इस तरह से हम द्वितीय नियम को डिस्कस करेंगे। एंड जो तृतीय नियम है ये तो बहुत ज्यादा फेमस है, क्या भाई, कि अगर किसी ने हमें एक चाटा मारा तो हम तुरंत ही पलट के उसको भी दे देते हैं, धर देते हैं ना, रुकते थोड़ी। तो मतलब क्या समझ में आता है, क्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया। भैया आपने सामने वाले को चिल्लाया तो सामने वाला भी आपको चिल्लाएगा। मतलब कुल मिला के समझ में आता है, अगर मैंने किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाया है तो वो ऑब्जेक्ट भी मेरे ऊपर फोर्स लगा रहा होगा, और कैसा, इक्वल अमाउंट में। यह तीसरा नियम है, क्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया। इसके बाद इस चैप्टर के अंदर आता है संवेग संरक्षण का सिद्धांत। अब ये जो संवेग था ये संरक्षित रहता है। इसका सिद्धांत कहां काम करता है, जब दो चीजों के बीच में टक्कर हो, कॉलिजन हो, दो चीजें टकराए। जैसे वो आपने खेला होगा ना वो पेड्डू, भाई ऐसा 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 ऐसा, ये पत्थर एक के ऊपर एक के ऊपर ऐसा जमा लेते थे और यहां खड़े होकर के अपन ने बॉल से इसको मारा। जब इसको बॉल से मारते थे तो ये क्या होता है, ये नीचे की तरफ बिखर जाते थे और ये नीचे की तरफ बिखर गया भाई, ठीक है, और हमारा बॉल इससे टकराने के बाद वापस इधर आ जाता था। तो जब बॉल गया, टकराया, रुका, तो क्या हुआ होगा? यहां पर काम करता है हमारा संवेग संरक्षण का सिद्धांत, ठीक है। हम इसको डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के अंदर, मतलब बल तथा गति के नियम चैप्टर, चैप्टर नंबर 9। अच्छा भाई, तो अब अगले चैप्टर की बात कर लूं मैं जरा, तो चैप्टर नंबर 10 में डिस्कस करेंगे हम ग्रेविटेशन को, गुरुत्वाकर्षण को। जी हां, नाम से ही क्लियर है ना, गुरुत्व प्लस आकर्षण। गुरुत्व का आकर्षण मतलब पृथ्वी के द्वारा लगाया गया बल, पृथ्वी जितने से हमको अट्रैक्ट कर रही होती है अपने केंद्र की तरफ, उसकी हम बात कर रहे होंगे इस चैप्टर के अंतर्गत। लेकिन क्या सिर्फ पृथ्वी ही गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है? तो हम कहते हैं नहीं, कोई भी वस्तु जिसके पास द्रव्यमान है वो गुरुत्वाकर्षण बल लगा रही है, वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा रही है। गुरुत्वाकर्षण बल की एक खासियत है, यह है तो अस्पर्शी बल, जो अभी हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किया कि बल को दो और कैटेगरी है, स्पर्शी और अस्पर्शी। यह है अस्पर्शी बल, लेकिन यह हमेशा अट्रैक्शन फोर्स ही होता है, मतलब हमेशा दोनों वस्तु एक दूसरे को खींच ही रही होती है, कभी धकेलने का कोई केस नहीं आएगा, कभी प्रतिकर्षित करने का केस नहीं आएगा। जैसे आपने देखा ना, दो चुंबक, एक तरफ से तो चुंबक क्या करता है, उसको आकर्षित करता है, लेकिन उसको पलट के रखने पर उसको प्रतिकर्षित करता है, उसको दूर धकेलता है। तो मतलब चुंबक में दोनों गुण है, आकर्षण भी कर सकता है और प्रतिकर्षण भी कर सकता है। लेकिन गुरुत्वाकर्षण सिर्फ आकर्षण करता है, सिर्फ आकर्षण, और करता कौन है? जिसमें द्रव्यमान हो। तो इसकी हम बात करेंगे कि भाई गुरुत्वाकर्षण बल और उसका सार्वत्रिक नियम। अच्छा, ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है ना, इतना प्यारा चैप्टर है। आप तो ये समझिए ना, हम तो हैं अपनी पृथ्वी पर, इसके बावजूद भी इस ब्रह्मांड में अवेलेबल कोई भी दो ग्रह आप देख लीजिए, कोई भी दो तारे को देख लीजिए, उनके बीच में कितने का बल लग रहा है, इसका कैलकुलेशन हम यहीं बैठे बैठे कर सकते हैं। है ना कुछ विचित्र चीज, बहुत इंटरेस्टिंग सा भी होता है भाई। जब कभी हम बात करते हैं हमारे एटमॉस्फेयर के बारे में, हम जब बात कर रहे हैं तो हमारे यूनिवर्स के बारे में, जहां पे हम बहुत सारी चीजों को देखेंगे, बहुत सारी चीजों को सीखेंगे, समझेंगे, तो इंटरेस्टिंग तो होगा ही। जैसे कि आपको पता ही है कि हमारा जो टेलीस्कोप है हबल, जिसके जरिए बहुत सारे अभी इमेजेस क्लिक हो चुके हैं, बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है। तो भाई उन जगहों पे जहां गए नहीं, हबल भी बहुत बड़ा टेलीस्कोप है, बहुत बेहतरीन इमेजेस क्लिक कर सकता है। वो भी जो क्लिक करके देता है उस जगह पे जा नहीं सकते, लेकिन हम वहां पे ये कैलकुलेशंस कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से यहां पे बात आ जाएगी गुरुत्वीय तीव्रता और गुरुत्वीय त्वरण की। ये दोनों बातें अब हमारी पृथ्वी के लिए हो रही है कि पृथ्वी किस बल से हमें अपनी तरफ आकर्षित कर रही है, तो वहां पर त्वरण कितना होगा। फिर हम बात कर रहे होंगे इसकी तीव्रता की कि अगर कोई भी वस्तु किसी दूसरे वस्तु के ऊपर अगर गुरुत्वाकर्षण बल लगा रही है तो वो कितनी इंटेंसिटी है, मतलब कितना ज्यादा फोर्स वो इंपार्ट कर सकती है, उसकी ताकत कितनी, उसकी क्षमता कितनी है। अच्छा, फिर क्या डिस्कस करेंगे, तो हम इसके अंदर डिस्कस कर रहे होंगे मुक्त पतन को, फ्री फॉल को। अच्छा, ये आप सभी ने एहसास भी किया होगा, पता है क्या, जब हम वो चरखी पे बैठते हैं ना, वो झूले पे ऐसा गोल जो घूमता है, ऊपर जाते समय तो बड़ा मजा आता है, बहुत ज्यादा हैवी रिजिड फील होता है, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन नीचे आते समय ऐसा लगता है जैसे कि कुछ कम हो गया हो। तो क्या कम हो गया भाई, आपका वेट कम महसूस होने लगता है, बहुत ही हल्का हल्का सा फील होने लगता है, डर जैसा महसूस होने लगता है। वो किसके कारण होता है भाई, मुक्त पतन के कारण। ठीक है ना, पृथ्वी जितने से नीचे खींच रही है हम भी उसी की दिशा में जा रहे हैं, इसके कारण होता है। इसके बाद वापस से इसमें गति के समीकरण इंट्रोड्यूस हो जाएंगे, जो हमने यहां पर अभी देखे थे, v equals to u plus A T, s equals to U T plus half A T square and v square minus u square is equals to two A S. अब इन a की जगहों पे, ये जहां जहां a दिखा, ये जहां जहां a दिख रहा, इन सभी a की जगहों पे g आ जाएगा, तो G T, G T square और ये जीएस। फिर इस जी में भी कुछ बातें होंगी कि भाई जब ये ऊपर जा रहा होगा तो इसके साइन कैसे होंगे, जब ये नीचे आ रहा होगा कोई ऑब्जेक्ट तो इसके साइन कैसे होंगे, क्योंकि मैं एक बॉल को ऊपर फेंकता हूं तो धीरे धीरे बॉल रुकने लगती है, और जब बॉल नीचे गिर रही होती है तो धीरे धीरे उसकी वेलोसिटी बढ़ने लगती है। तो हम इनकी चर्चा करेंगे इसके अंतर्गत। फिर हम बात करेंगे द्रव्यमान और भार। ये दो अलग अलग चीजें बहुत कंफ्यूजिंग होता है, ठीक है ना, जब तक हम पढ़े नहीं होते। द्रव्यमान क्या है भाई और भार क्या है। तो भार जनरली क्या है भाई, तो भार है जिस बल से पृथ्वी हमें अपनी तरफ खींच रही है वो भार है। और द्रव्यमान क्या है भाई, तो वो जिन चीजों से मिलकर के बना है वो है उसका द्रव्यमान, ठीक है, जिन यूनिट से मिलकर के बना है उसके द्रव्यमान। हम इसकी चर्चा करेंगे पूरा। फिर हम बात करेंगे लिक्विड्स में प्रेशर की, लिक्विड प्रेशर की, तरलों में दाब की। जैसे आपने देखा होगा ना, बकेट में जब ठंडी के दिनों में नहाने का कम मन करता है तो हम ऐसा काम करते हैं, क्या बकेट में पानी भरा है, मग लेते हैं, अंदर ही अंदर डुबा के अंदर ही अंदर रखते हैं। मतलब मग को क्या करे ऐसा, ये पूरा पानी भरा हुआ है, एक मग लिया, ये भैया एक मग, कुछ अजीब सा मग है, हाँ भाई ठीक है, कुछ अजीब सा ही है, ठंडी का दिन है। अब क्या होगा, तो इस मग से क्या किया, पानी निकाला, कहां तक, ये मग को इसी इसी के अंदर, सिर्फ यहीं से यहीं उठा रहे, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, तो आपको ये मग हल्का महसूस होता है। लेकिन जैसे इस मग को बाहर निकाल लेंगे, जैसे इस मग को बाहर निकालेंगे, यह मग भारी लगने लगता है। तो वो क्यों लगता है, किस तरीके से होता है, इसमें कैसे प्रेशर होता है, इनकी बात करेंगे। उत्प्लावकता की बात कर रहे होंगे, आर्किमिडीज के प्रिंसिपल की बात करेंगे। यहां पे क्या लग रहा है भाई, यहां आर्किमिडीज प्रिंसिपल लग रहा है, उत्प्लावन बल लग रहा है, जिसके कारण वो हल्की महसूस हो रही थी। और फिर हम बात करेंगे आपेक्षिक घनत्व की। आपेक्षिक घनत्व से हमें पता चल रहा होगा कि कोई ऑब्जेक्ट किसी लिक्विड के अंदर तैरेगा कि डूब जाएगा, कौन सी ऐसी स्थिति होगी जिसमें वो तैरेगा, कौन सी ऐसी स्थिति होगी जिसमें वो डूब जाएगा। इन सभी चीजों की चर्चा हम करेंगे आपेक्षिक घनत्व में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम चैप्टर नंबर 11 की तरफ, और यहां पर हम बात करेंगे कार्य तथा ऊर्जा की। देखिए ये पूरे यूनिवर्स में जो कुछ भी चल रहा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ एनर्जी के लिए चल रहा है। मतलब जो भी लड़ाइयां हैं, जो कुछ भी हम कर रहे हैं, वो सब कुछ किसके लिए भाई, एनर्जी। एनर्जी चाहिए क्यों? क्योंकि हमको काम कराना है। मतलब ऐसा समझ में आता है कि जो काम करने की क्षमता है उसको कहते हैं हम एनर्जी। और काम करना किसको कहते हैं? तो एनर्जी का एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन होना ही कहलाता है क्या भाई, कार्य। ठीक है, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन होना ही क्या कहलाता है, कार्य। तो अब एक बात समझ में आती है कि हमें इसमें डिस्कस करना होगा कार्य को और कार्य के प्रकार को, किस किस प्रकार के कार्य होते हैं। तो भाई हमें समझ में आता है कार्य जो है पॉजिटिव वर्क डन होता है, नेगेटिव वर्क डन होता है, जीरो वर्क डन होता है। मतलब धनात्मक कार्य होते हैं, ऋणात्मक कार्य होते हैं और शून्य कार्य भी होता है। तो इनकी हम बात करेंगे। और ये सब कार्य करने के लिए क्या चाहिए, ऊर्जा। तो हमें सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा के तो बहुत सारे रूप है, लेकिन हमको सिर्फ और सिर्फ जो पढ़ना है वो हमको पढ़ना है मैकेनिकल एनर्जी।
ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल एनर्जी की हमें बात करनी है, यांत्रिक ऊर्जा की सिर्फ और सिर्फ बात करनी है। और यांत्रिक ऊर्जा क्या होता है भाई? तो दो चीजों से मिलकर के बना है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा मतलब किसी वस्तु में गति के कारण, जैसे ये देखिए ये गिर रहा है, इसके गति के कारण जो इसके पास ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा, और यहां जब रखा हुआ है तब इसके स्थिति के कारण जो ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा। जैसे देखिए ये पूरा भरा हुआ है, ये ब्लू वाली लाइन देखिएगा, जैसे ही ये कार्ट ऊपर होगा ये भर जाएगा, ये देखिए पूरा भरा हुआ है, और जैसे ये कार्ट नीचे होगा इसकी गति सबसे ज्यादा होगी, तो देखिए गतिज ऊर्जा सबसे ज्यादा हो गया। तो ये होता है भाई स्थितिज और गतिज ऊर्जा, मतलब स्थिति के कारण और गति के कारण। एंड इसके बाद बारी आती है ऊर्जा संरक्षण के नियम। क्या हो रहा है, अगर इन दोनों लाइनों को देखें तो एक कम हो रहा है तो एक बढ़ रहा है, ये जैसे जैसे कम हो रहा है वैसे वैसे ही क्या हो रहा है, ये बढ़ रहा है। इसका तात्पर्य ये होता है कि भाई ऊर्जा जो है वो कभी नष्ट नहीं की जा सकती, यह हमेशा संरक्षित है, यह हमेशा रिजर्व है, ये कभी नष्ट नहीं होगी। ठीक है, तो इसको कहते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम। फिर बारी आती है आखिरी में शक्ति। कौन सा भाई? तो भाई शक्ति, शक्ति क्या भाई? तो शक्ति शक्ति शक्तिमान हमारे टाइम पे तो भैया यही आता था, है ना। अब बहुत सारी चीजें आने लगी, लेकिन हमारे टाइम पे तो भैया एक ही चीज आती थी, क्या? शक्तिमान, शक्तिमान। तो भैया शक्तिमान मतलब क्या? जो बहुत सारे काम करे, बहुत सारे मतलब क्या? तो मतलब ऐसा कह लीजिए ये जो है ये है कार्य करने की दर। ये क्या है? कार्य करने की दर। शक्तिमान क्यों कहते थे? तो इसलिए कहते थे ना भाई वो जल्दी कर देता है, या जुम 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 करा के उड़ा और पहुंच गया दूसरी जगह। ठीक है, तो भैया उस समय इतनी ग्राफिक्स डेवलप हो पाई थी और उस समय इतनी एनिमेशंस हो पा रही थी, इसलिए इसी तरीके के एक दो कॉमिक्स या फिर यूं कहूं एक दो सीरियल्स ऐसे आते थे, है ना। अभी तो बहुत कुछ आता है, बहुत सारे ग्राफिक्स आ चुके हैं। तो शक्ति का मतलब क्या है भाई? इसमें हम काम करने की दर निकालूंगे, रेट निकालो, कितनी जल्दी हो रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 12 पे, और चैप्टर नंबर 12 हमारा लास्ट चैप्टर है। ठीक है, इसके अंतर्गत हमें क्या क्या चीजें डिस्कस करनी है? तो हमें सबसे पहले डिस्कस करना ध्वनि का उत्पादन, मतलब ध्वनि निकली कैसे, ध्वनि होती क्या है, साउंड है क्या? साउंड एक वाइब्रेशन है भैया। साउंड क्या है? एक वाइब्रेशन। एक इस तरीके से समझ सकते हैं जैसा मैं बोल रहा हूं अभी आप सुन पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आपका जो स्पीकर है ऑब्वियसली आप किसी न किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से ही सुन पा रहे होंगे मुझे, तो जो आपका स्पीकर है वो क्या कर रहा है? वो वाइब्रेशन कर रहा है। उसमें हाथ रख करके देखेंगे तो ऐसा वाइब्रेट हो रहा होगा। वो वाइब्रेशन किसमें क्रिएट कर रहा है? एयर मॉलिक्यूल्स में। और वही एयर मॉलिक्यूल्स में जो वाइब्रेशन है वो मेरे कानों तक जाते हैं, तो कान जो है ये ध्वनि ऊर्जा के लिए सुग्राही होते हैं। यहां पे जो भी इस तरीके के वाइब्रेशन आती है उसको सेंस कर लेता है। अंदर एक पर्दा है, वो इन लहरों के साथ में नाचता है और वही हमको ध्वनि के रूप में सुनाई देती है। तो मतलब ध्वनि का उत्पाद कैसे होगा इसकी बात करेंगे। फिर ध्वनि संचरण की हम बात कर रहे होंगे, ध्वनि किस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह तक जाएगी।
तो ध्वनि संचरण जो होता है वो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन करके आगे की तरफ जारी होती है, ठीक है। वो लॉन्गिट्यूडनल वेव के जरिए जारी होती है, मतलब ध्वनि संचरण वेव के जरिए तरंगों के माध्यम से होता है, मतलब तरंगों के माध्यम कह लूं या फिर मैं ऐसा कहता हूं किसी माध्यम से होता है और वो माध्यम के कण तरंगों की भांति गमन करते हैं। अच्छा, तो कौन सा तरंग के भांति भाई? तो लॉन्गिट्यूडनल वेव। लेकिन वेव कितने तरीके के होते हैं? तो एक वेव होता है हमारा लॉन्गिट्यूडनल और एक होता है हमारा ट्रांसवर्सल, एक होता है हमारा अनुदैर्ध्य तरंग और एक होती है हमारी अनुप्रस्थ तरंग। तो हम इन दोनों तरंगों की भी चर्चा करेंगे और इन तरंगों से आने वाले बहुत सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात कर रहे होंगे। जैसे हम बात कर रहे होंगे यहां पर उसके आयाम की, उसके आवृत्ति की, मतलब इसमें हम डिस्कस करेंगे क्या भाई आवृत्ति की, माध्यम की, चाल की, समय अंतराल की, तरंग दैर्ध्य की, आयाम की, ठीक है। ये सब कुछ बताएगा हमको इस तरंग के जरिए और यही से हमारे पास सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि इस ध्वनि के पास कितनी गति है, कितनी ऊर्जा है, कितनी दूर तक संचरित हो सकती है, इसका पिच क्या है, इसका नोट क्या है, ठीक है, सब कुछ। मतलब ये सब कुछ पता करने के बाद हम डिस्कस कर रहे होंगे ध्वनि के कुछ और गुणों की, मतलब जैसे ध्वनि का परावर्तन, जैसे ध्वनि एक जगह से टकरा के वापस आ सकती है, अगर किसी ऐसी सतह से टकराए जिसके आर पर ध्वनि ना जा सके, अवशोषक ना हो, अवशोषित ना करे, तो टकरा के वापस आ जाएगी। जैसे आपने सुना होगा खाली कमरे में आप चिल्लाते तो आवाज गूंजती है, मतलब वहां पे बात होती है भाई एको की, अनुरणन की बात होती है, ठीक। तो इन सभी चीजों को डिस्कस करेंगे हम ध्वनि के परावर्तन के रूप में। फिर बात आती है प्रतिध्वनि और पराध्वनि, ठीक है। प्रतिध्वनि और पराध्वनि की हम बात कर रहे होंगे। प्रतिध्वनि मतलब जो रिपीटेशन, वाइब्रेशंस वापस से आएगी कान में, उसकी एको की बात करेंगे। पराध्वनि का मतलब क्या है? अल्ट्रासाउंड। ये तो आपने कॉमनली सुना है ना, मेडिकल इंडस्ट्रीज में बहुत ज्यादा यूज होता है अल्ट्रासाउंड का, ठीक है। अल्ट्रासाउंड के जरिए हम बहुत सारे ऐसी डिजीज के बारे में इंफॉर्मेशन लगा पाते, पता लगा पाते हैं, जहां तक हम नेक्ड आई से देख नहीं सकते उसको, तो वहां अल्ट्रासाउंड कराता है डॉक्टर, ठीक है। तो अल्ट्रासाउंड का मतलब क्या है कि हमारी कानों के पास एक हियरिंग रेंज है, हम सभी साउंड नहीं सुन सकते, हम न्यूनतम कुछ साउंड मतलब 20 हर्ट्ज न्यूनतम और अधिकतम 20,000 हर्ट्ज को सुन सकते हैं। पराध्वनि जब अल्ट्रासाउंड की हम बात करते हैं तो इससे उससे ज्यादा की ध्वनि की हम बात कर रहे होते हैं। ऐसी अब पराध्वनि का उपयोग की बात करेंगे और सोनार की बात करेंगे। तो पराध्वनि का जो उपयोग है, पराध्वनि का उपयोग भाई कुछ इस प्रकार से समझ लेते हैं कि ये जो है अल्ट्रासाउंड के रूप में, मतलब मेडिकल इंडस्ट्रीज में आप देख ही रहे हैं बहुत सारी ऐसी चीजें होती है। जैसे मान लीजिए एक ऐसा ऐसा एक पाइप हो, ऐसा पाइप, आप कहेंगे ऐसा पाइप बनाना ही क्यों, तो मैं तो कह रहा हूं ये इंडस्ट्रीज में ऐसे पाइप हो सकते हैं। अब इसको साफ करना है, इसमें स्केल जम गया, कैसे करेंगे? तो इसमें क्या कहते हैं, पराध्वनि भेजते हैं, मतलब खूब वाइब्रेट कर देंगे, झंझनाहट। ये झंझनाहट का इसमें जो भी कचरा होगा वह निकल जाएगा, मतलब अपनी दीवारों को छोड़ देगा, इस पाइप में भर जाएगा। पाइप में तो पानी डाल के निकाल लीजिए, फूंक मार के निकाल लीजिए, जैसे मर्जी करे निकालिए। मेन ये था कि इसके दीवारों पर जो स्केल जम गया था उसको हटा पाए, किससे भाई? हम हटा पाते हैं अल्ट्रासाउंड के जरिए। और इसका एक और इंप्लीमेंटेशन है सोनार।
Sound navigation and ranging कहते हैं इसको, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये जो आपको ये शिप में दिख पा रहा होगा ये है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। क्या कर रहा है ये, ग्रीन ग्रीन क्या आ रहा है भाई? तो ये सब यहां से रेडिएशन, मतलब यहां से एक वेव भेजे, यहां आकर के वेव टकराई और वापस आ गई। तो वेव जब नीचे गई, टकराई और टकरा के वापस आई, तो इसके आने जाने में लगा हुआ समय हमने कैलकुलेट कर लिया। यहां से हम डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेंगे, दूरी कैलकुलेट कर लेंगे कि नीचे कितनी गहराई तक, जैसे समुद्र में चल रही है कोई शिप तो भैया नीचे कितने गहराई तक में पानी है, या ऐसा कि नीचे कौन से ऐसे मटेरियल्स अवेलेबल हैं। तो अभी के टाइम में तो ये बहुत ज्यादा एडवांस भी हो चुका है सोनार, जहां पे हम ये भी पता कर सकते हैं कि नीचे तलहटी में कोई मेटल है, कोई नॉन मेटल है, रेत अवेलेबल है, या कोई जलीय जंतु है, कुछ भी पता कर सकते हैं इसके जरिए। मतलब यहां से एक वेव भेजा, ये टकरा के वापस आएगी, तो मतलब डिस्टेंस, टाइम और ये वेव भेज रहा हूं तो मुझे स्पीड तो पता ही होगा ना किस स्पीड से मैंने इसको भेजा हुआ है। तो इसके जरिए हम यहां पे कैलकुलेशंस कर सकते हैं, इजीली इसको कैलकुलेशंस में ला सकते हैं, पता कर सकते हैं। मतलब कुल मिला के सिर्फ ध्वनि पढ़ना नहीं है, इससे रिलेटेड बहुत सारी चीजें इसमें डिस्कशन करनी है। कुल मिलाकर के हम इन चैप्टर्स के जरिए हमारे क्लास नाइन्थ के हर एक छोटे बड़े टॉपिक्स को कवर कर रहे होंगे, सीखेंगे, समझेंगे, अप्लाई करेंगे। और इसी प्रकार से बाकी कोर्स कंटेंट के लिए आप क्या करते हैं, तो आप अपने सर्च बॉक्स में लिखते हैं magnetbrains.com। कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन हो जाता है जहां पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहां पर आप अपने CBSE English medium, CBSE Hindi medium या फिर आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, आप अपने कोर्स कंटेंट को सर्च कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप आईआईटी, जेईई, नीट, यूपीएससी, सीयूईटी या फिर आप ओलंपियाड, एनटीएससी या फिर इंग्लिश स्पोकन सीखना चाहते हैं, CAIIB, JAIIB, bank insurance, SSC, RRB, other competitive exams और एक्सक्लूसिवली बिहार और UP Board. जी हां, बिहार और UP Board के लिए अलग से प्लेलिस्ट यहां पर आपको दिख जाती है। जस्ट क्लिक ऑन इट, आपके चैप्टर्स ओपन हो जाते हैं। एंड जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, आप अपने क्लास को सेलेक्ट करते हैं, अपने चैप्टर पर वॉच नाउ क्लिक करते हैं, आपका वीडियो प्ले हो जाता है, जहां पर एक ही चैप्टर के फोल्डर के अंतर्गत उस चैप्टर से रिलेटेड उसके कॉन्सेप्ट वीडियोज, उसके वन शॉट रिवीजन वीडियोज, उसके न्यूमेरिकल्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और उससे जुड़ी एमसीक्यूज, सभी प्रकार के एमसीक्यूज, सब कुछ यहां पर मिल जाता है और सब कुछ मिलता है free of cost, systematic, organised way में। तो आपको क्या करना है भाई, आपको सिंपली इतना करना है कि इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर करना है, क्योंकि उन्हें भी बताना है कि magnet brains hindi लेकर के आ चुका है फ्री ऑनलाइन UP Board के अकॉर्डिंगली पूरी ही सिस्टमैटिक ऑर्डर में क्लासेस। ठीक है, तो भाई magnet brains hindi लेकर के आता है आपके लिए सेवेंथ टू ट्वेल्थ की सभी classes free of cost, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में हमारे कॉन्सेप्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.